आप सब आई होग के आप सब ठीक होंगे तो चलिए आज का व्लोग स्टार्ट करती हूँ मैं यह मैंने कुछ पिछली वीडियो की क्लिप्स डाली हैं जो की रह गई थी यह डालनी के लिए मिस होई थी मुझसे तो अभी मैंने फिलाल इसमें अड़ कर दी हैं तो कुछ कपड़े भी मैंने वोश किये थे शायद आपके साथ मैंने शेयर किया हो व्लोग में और उसके बाद यह सबी कपड़े आईरन किये थे जो कि इसमें काफी सारा टाइम लगा था वीडियो को मैंने फास्ट पोवरड किया था तो बहुत जल्दी से आपको लगता है वो जल्दी से सारे काम हो जाते हैं बट बहुत ज़दा टाइम लगता है और गर्मी में तो वैसे भी आईरन करने में बहुत ही ज़ादा बुरा हाल हो जाता है बट कपड़े अगर रखे हुए रहते हैं तो भी नहीं अच्छे लगते हैं इसलिए आईरन तो ज़रूरी है क करना फटाफट से फिर आप कहीं भी पहन के जा सकते हैं अगर में भी आपको पहनना हो तो फोरन से निकाल के आईरन नहीं करनी होती है तो फोरन आप कपड़े निकाले और पहन सकते हैं तो इसलिए मैं हमेशा आईरन करके रखती हूं कपड़ों को अभी थूड़ी गर्मी ज और अपने कपड़े एक जगा पर सेट करनी हूं अपने बेटे के कपड़े भी मैंने अच्छे से सेट कर दिये हैं और उसके बाद में मैं जो ये सेवयां थी जवे थे जवे सेवयां कुछ भी आप बोल सकते हैं तो ये इस तरह से थे इनको मुझे करना था रोष्ट और ये अज़े बनाने हो तो मैं जल्दी से उन्हें बना लूँ दूद में या फिर नम्कीन वाली में रेसिपी भी बनाती हूं इससे तो अगर मुझे बनाने हैं तो मैं इसली इसको बना सकूं फिर मेरा टाइम वेश्ट ना हो इसमें इसके लिए मनें मोटे तले की एक कड़ाई ल और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे रोष्ट करना होता है यह वाली सेवई या जवे मेरे हस्बेंड के लिए आते हैं इस पेशली उनको बहुत जादा पसंद है यह जवे तो जवे मेरे बुन चुके थे उसके बाद में मैं बनाने लगी थी कठल की सबजी तो उसके लिए मैं कठल को एक तरफ अच्छे से यह कट करके रख लिया है चोटे चोटे पीसिज में और मैंने थोड़ी सी प्यास कट करके रखी है और हरी मिट्च जो की मैंने गरम ओईल में डाल लिया है और इसको अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी ज्यादा मुझे तेज प्राई नहीं करना था और उसके बाद में मैंने कठल इसमें एड कर दी है और कठल के साथ भी थोड़ा सा मैं फ्राई कर लूँगी प्यास को रही मिट्च को और इसी के साथ यह कठल भी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी जादा हमें इसे डार्क नहीं करना है यह देखें और इसको मैंने टाइम लगता है गलने के लिए इसलिए हम इसे एक बार फिर से पकाएंगे अभी सभी मसालों के साथ और बहुत जादा टेस्टी इस टाइम कठल आ रही है और बहुत ही जादा टेस्टी यह लगी थी बनके काफी अच्छी लगी थी इन्शालला मैं इसको दुबारा भी मं गांगे और काफी टाइम बाद मैंने कठल बनाया था और मुझे काफी अच्छा लगा इसका टेस्ट और शके बाद मैं दुबारा से कड़ाई में और लाल डिया है इसको मुझे फिर से गरम करना था अश्म करना जिएरा गरम होने के बाद मिने इसमें जीरा अड़ किया है और जीरा जैसे ही गोल्डन प्राउन होगा और लिज ढाइ ли चाहे और यह पर खूर गारलिक और जीर निय líder अमेद अदम कर मेंड़िये और जीरा जिरा कर दो मुझे लिए अधा आप केजी यां़ पन सु यह प्राइब दाला है उसको थोड़ा सा प्राइब कर लूँगी और फ्लेम को मैंने हाई पर रखा है और तक इसकी स्मेल अच्छे से निकल जाए कच्छी वाली जो इसमेल होती है मसालों में तो इसके बाद में मैंने इसमें थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला यह देखें इसको मैंने अलग से बना के रखा है पेस्ट को इसको भी मैं किसी चीज में मुझा एड करना होता है तो इसलिए मैं अलग से इसको पेस्ट को बना के रखती हूं और उसके बाद में मैंने इसमें रेड चिली पाउडर एड किया है और हल्दी पाउडर मैंने इ ईपजी आपने अकोर्डिंग रेड चिली पाetes इसमें एड कर सकते हैं but मैंने 1 टेबल स्पून इसमें एड किया था रेड चिली पाॉडर आप अपने according कम या जादा कर सकते हैं और सबी मसाले अच्छे से बुनने लगे हैं ये देखें मीडियम फ्लेम मैंने कर दिया है गैस का नहीं तो ये सारा मसाला नीचे लग जाएगा इसलिए गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम कर लिया है अभी मसालों में कुछ कची समेल आ रही थी मुझे तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें और अड़ किया है और थोड़ा सा मैं अभी इसमाले को और पकाऊंगी यह देखें, अच्छे से एक बार इसको पका लोगी और मसाली से भून चुका है और उसके बाद में मैंने कठल कर दूंगी, कठल को सबी मसालों के साथ मिक्स कर लोगी मैं , बहुती इसे मिक्स करने के बाद मैं थोड़ा सा मुझे इसमें में पानी आड़ करना है क्योंकि काफल चुकी ती सरी कफल को मसालों के साथ मीक्स कर लूए में यह को साथ मिन इडा किना स to य опыт चाल को क्या जानेर कर लियाो की ऑ और इसके साथ बहुणते जाओंगी और और शेयिक का दो किना एड गारो के सब्सक्राद में हाँDO है मिरद कशी वह दो अब कर दोसके अधीन के उन्हें सिर्फ इतना ही पानी मैंने इसमें एड किया है यह देखें इसके बाद में थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैं डिट से इसको कवर कर दूंगी और कवर करके मुझे इसे पकाना है और यह देखें लीट से मैंने से कवर कर दिया है और साथ से आठ मिनिट के लिए मैं इसे पका लूँगे अच्छे से और कठल मेरी बनकर रेडी है यह देखें और अच्छी तरह से गल चुकी थी और मैंने अरदनिया लेकर थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया था यह देखें ऑईल इसमें उपड़ आ गया है यह देखें काफी टेस्टी यह बनकर रे दिया है और यकीन मानिए यह बहुती जादा टेस्टी बनकर तेयार हुई थी मुझे तो बहुती जादा पसंद आई थी इंशाल्ला में जल्दी ही फिर से बनाने वाली हुई से मुझे इतनी जादा पसंद आई थी बहुती जादा मजे की यह कठल बनकर रेडी हुई थी किविए आपको बहुत जाधा पसंधाए ठीक हमसालूगी लगों सब्सक्राइए धी भी हैा जाधा जया है वेक्षिते-धे बहुत जूब्सकुत-इजिंग open-up की कैसी लगी और कठल के साथ इसके बीज भी काफी अच्छे से पक चुके थे और वो भी बहुती ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे उसके बाद में नाइट टाइं में खाना खाने के बाद हमने खायती आइस-क्रीम जो की मेरे हस्बेंड ने मनाई थी मेंगो वाली कोल्डिंग से और बहुती जादा यह टेस्टी लग रही थी बट ये बहुत जादा जल्दी मैल्ट हो रही थी तो इसलिए हमें चल्दी जल्दी से इसको खाना पड़ा क्योंकि गर्मी जादा होने लगी है आज कल और थोड़ी देर पहले से मैंने इसे बाहर निकाल के रखा था तो अभी हम आईस्क्रीम खा रहे थे सभी और ये नैक्स नेक्स डे शाम की एक लिप है डिनर कर रहे थे अभी और इसके साथ हमने मंगाई थी चाच जो कि बजार से हमने मंगवाई थी और बहुती जादा इन सभी चीजों के साथ ये देखें काफी टेस्ट ही लग रहे थी और अगर आप हैवी डिनर कर लेते हैं तो भी आप इसम पी सकते हैं अच्छे से और ये मेरे हस्बंड ने तो इस इस में चटनी आड़ की थी बट मैंने सिंपल रखी थी काले नमक के साथ और इससे खाना भी अच्छे से डाइजेस हो जाता है तो काफी टेस्टी लगती है ये अगर आज की ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज दू लाइक, शेयर, कॉमेंट्स और सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए अल्ला आपीस